दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा WhatsApp message notification से मैसेज करने वाले का नाम, डीपी और मैसेज को हाइड कैसे करते हैं। जैसे कि आपको पता ही होगा, WhatsApp पर जब भी हमें कोई नोटिफिकेशन आता है तो जिसने हमें मैसेज किया है उसकी डीपी, नाम और मैसेज में क्या लिखा है वो सारी चीजें दिखाई देती है। अगर हम नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करेंगे तो यहाँ पर भी सारी चीजें दिखाई देती है। अगर स्क्रीन पर लॉक लगा हुआ है, इसके बाद भी अगर हमें कोई नोटिफिकेशन आता है WhatsApp पर तो डीपी, मैसेज में क्या लिखा हुआ है, किसने मैसेज किया है, सारा जो सारी जो चीजें है वो दिखाई देती है। तो इसे हाइड कैसे करते हैं? इसे हाइड करने के लिए मैं आपको तीन सीक्रेट ट्रिक के बारे में बताऊंगा। आप अपनी पसंद के मुताबिक सेटिंग को अप्लाई कर सकते हैं और नोटिफिकेशन से मैसेज करने वाले का नाम, डीपी और मैसेज को हाइड कर सकते हैं। बात करते हैं पहली ट्रिक की। तो मान लीजिए आपका कोई खास दोस्त है, आप चाहते हैं जब भी वो आपको मैसेज करे तो उसके मैसेज का नोटिफिकेशन सुनाई ना दे, पॉपअप भी दिखाई ना दे, जब आप WhatsApp को ओपन करें तभी आपको मैसेज दिखाई दे, तो ऐसी सेटिंग आप कर सकते हैं। या फिर आपका कोई ऐसा दोस्त है जो आपको बार बार मैसेज करके परेशान कर देता है, तो उस बंदे की चैट को भी आप म्यूट कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, जिस भी बंदे के मैसेज आप चाहते हैं दिखाई ना दे तो आप उसकी चैट को इस तरह से सेलेक्ट कीजिए और ऊपर में आपको यहां पर म्यूट का एक आइकॉन दिखाई देगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है। यहां पर म्यूट नोटिफिकेशन का पॉपअप आएगा। यहां पर आपको आपको यहां पर टाइम सेट करना है, आठ घंटे के लिए, एक हफ्ते के लिए या हमेशा के लिए आप चैट को म्यूट करना चाहते हैं। इसके बाद आपको यहां पर ओके कर देना है। ठीक है, अब यहां पर मैंने समीर की चैट को म्यूट कर दिया है। अब आप देख लीजिए, अगर समीर मुझे मैसेज करेगा तो नोटिफिकेशन भी सुनाई नहीं देगा, नोटिफिकेशन दिखाई नहीं देगा, पता ही नहीं चलेगा कि समीर ने मुझे मैसेज किया है। जब मैं WhatsApp को ओपन करूंगा तभी यहां पर मुझे उसका मैसेज दिखाई देगा। ठीक है, अगर कोई दूसरा बंदा मुझे मैसेज करेगा तो दोस्तों उसके नोटिफिकेशन मुझे आएंगे, नोटिफिकेशन टोन भी सुनाई देगी, नोटिफिकेशन दिखाई भी देगा। लेकिन समीर जब मुझे मैसेज करेगा तो कोई भी नोटिफिकेशन टोन सुनाई नहीं देगी, ना ही चैट दिखाई देगी। ठीक है, ये थी हमारी पहली सेटिंग। अगर आप यहाँ पर चैट को वापस से अनम्यूट करना चाहते हैं तो चैट को आप इस तरह से सेलेक्ट कीजिए, यहाँ पर म्यूट के बटन पर क्लिक कीजिए, चैट जो है अनम्यूट हो जाएगी। ठीक है, ये थी हमारी पहली ट्रिक। अब बात करते हैं दूसरी ट्रिक की। आप चाहते हैं कि आपको नोटिफिकेशन टोन सुनाई दे लेकिन पॉपअप में मैसेज दिखाई ना दे, तो ऐसी सेटिंग भी आप कर सकते हैं। जैसे कि यहां पर मैं मैसेज करता हूं, नोटिफिकेशन में पॉपअप दिखाई दे रहा है, तो आप चाहते हैं पॉपअप दिखाई ना दे, सिर्फ नोटिफिकेशन टोन सुनाई दे, और आप जब नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करें तो यहां पर आपको मैसेज दिखाई दे, तो ऐसी सेटिंग भी आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको WhatsApp पर एक सेकंड के लिए दबाना है, यहां पर आपको ऐप इन्फो में आना है। इसके बाद यहां पर आपको WhatsApp की एक सेटिंग देखने के लिए मिलेगी, मैनेज नोटिफिकेशंस। आपको इसे ओपन करना है। यहां पर आपको एक सेटिंग मिलेगी बैनर, यहां पर टिक लगा हुआ है, आपको इसे अनटिक कर देना है। इतनी सेटिंग आपको करना है, बैक आ जाना है बस। अब दोस्तों यहां पर मैं मैसेज करके आपको दिखाता हूं, नोटिफिकेशन टोन बजेगा ठीक है, ऊपर में WhatsApp का आइकॉन भी दिखाई देगा, लेकिन पॉपअप में मैसेज दिखाई नहीं देंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, जब आप नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आपको सारे मैसेज दिखाई देंगे, नाम, डीपी वगैरह भी दिखाई देगी। ठीक है, ये थी हमारी दूसरी ट्रिक। अब मान लीजिए आप चाहते हैं नोटिफिकेशन पॉपअप आपको दिखाई दे, लेकिन उसमें क्या लिखा हुआ है और मैसेज किसने किया है उसका नाम और डीपी दिखाई ना दे। पॉपअप आना चाहिए लेकिन नाम डीपी दिखाई ना दे और नोटिफिकेशन टोन भी बजना चाहिए। तो ऐसी सेटिंग भी दोस्तों आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको सेटिंग्स पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको प्राइवेसी पर क्लिक करना है, यहाँ पर आपको नीचे आना है, फिंगरप्रिंट लॉक पर आपको क्लिक करना है, यहाँ पर दोस्तों आपको सेटिंग को ऑन करना है, अपने फिंगरप्रिंट को आपको वेरीफाई करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने के लिए मिलेगी, शो कंटेंट इन नोटिफिकेशन। आपको ये सेटिंग को बंद कर देना है। ये सेटिंग आप बंद कर दीजिए। ठीक है, इसके बाद जो हमने बैनर वाली सेटिंग को ऑफ किया था उसे हमें ऑन कर देना है। ठीक है, बैनर वाली सेटिंग को हमें ऑन कर देना है, मैंने ऑन कर दिया। ठीक है, अब दोस्तों कोई भी बंदा मुझे WhatsApp पर मैसेज करेगा तो नोटिफिकेशन सुनाई भी देगा और पॉपअप में दिखाई भी देगा। यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं, आप देख सकते हैं यहाँ पर नोटिफिकेशन आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर नेम, डीपी और मैसेज में क्या लिखा हुआ है दिखाई नहीं दे रहा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। यहाँ पर हम नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करेंगे तो यहाँ पर भी दोस्तों कुछ नहीं दिखाई देगा, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। लॉक स्क्रीन कर देते हैं, यहाँ पर भी दोस्तों कुछ दिखाई नहीं देगा, सिर्फ नोटिफिकेशन आएंगे और पॉपअप दिखाई देगा, कितने मैसेज आए हुए हैं वो यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो इस तरह से दोस्तों आप WhatsApp notification से मैसेज करने वाले का नाम, डीपी और मैसेज को हाइड कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को शेयर कर देना।